आरे बड़ी खुशी के सांख में चली बरातबा मां खुपाई मंड़ा पलाओ गढ़ाबाई रेदे मती की करी सगाई आरे बड़ी खुशी के सांख में चली बरातबा मतुपाई रेदे मतुपाई रेदे मतुपाई मंड़ा पलाओ गढ़ाई रेदे मती की करी सगाई भई मेल से चुदा सामकों में बालाई रचरवाई पलकी के बीच में फोरन रे दीनी है वाई खाई पलकी में बैठने के लिए चली तो लड़कियां पीछे से चली दवाब दिया बेहन अब तुम लोट जाओ अब मुझे तो जाना है जा रही हूं मैं तो और उसी समय एक बात कही है सही दी कि पलकी में होके सबार चली रे मैं तो अपने साजन के द्वार चली रे मैं तो अपने साजन के द्वार चली रे कोई रोग सके रोग दिले मुझे ले जाते साजन बच्पन का प्यार भी बिसार चली रे मैं तो अपने साजन के द्वार चली रे पलकी में होके सबार चली रे मैं तो अपने साजन के द्वार चली रे और उसी समय देव की जब चली तो साथ की लड़किया रुप गई और देव की रोही नहीं पालकी में बैठने से पहले आज कल जैसी दसा नहीं थी पहले रौना नहीं चलता था और आज कल की अगर कोई पड़ी लिखी समझदार लड़की अगर न रोए तो वह और तो उने चेनों इना लें देती एक तब गूदे के बैठ गई गाड़ी में एक वासुना डारो जेकी सरलाटे और रोईबो का रोईबो है गंटा अद गंटा पहले खूब आजेंगी खेलेंगी अब बागी बाद में जैसे ही कधा से कधा लगे उलाथी सीट अपकर लगें जाए ना यह समझ में आते कि आँसुन का अंधर ही रहती इतनी जोर से रोषती ही जा लगते कि अवह तो आजाए कि जिन्दी ने रहे और थोड़ी देर रोए और गाड़ी जोई गाउं से बाहर भाई यह नहीं जांके इपुली गाड़ी रोगी रोगए रोक जो जो पर बाजाए चली जाए है तो रोगो का रोगो है उसी समय देब की नई रोई पालकी में बैठ गरे चली कंस पहुंच गया बेन होई बस देव अरे इस पालखी में कब तक पहुँचो गई हमें याँ पर क्या कर रहे हैं ऐसा करो हमारे रत में आ जाओ हम तुम्हें सौरीपुर तक छोड़ देंगे रत में बिठा लिया और जब चला तो देवकी से एक बात कही बेन सौरीपुर में जाकर किसी से दबने की कोई जरूरत नहीं है किसी से दब के मत रहना अगर कोई कुछ कहे तो गमंड से कह देना मैं भगवान भोजराज कंस की बहन हूँ इतना कहोगी मान जाएगा और अगर इतने से नहीं मानेगा सौरीपुर से उठा लाऊंगा मत्वरा में जिन्दा लाकर जमीन में दबा दूँगा लेकिन किसी को दुख ही नहीं देखूगा यूँ कि एरदा ही बड़ा था यालुए मेरा था और ये बात जब कही और ये बात आज भी देखने को मिलती है तुमने देखी हुई है जब घर में लली की साथी होई और लली रोई अमा जब भेजती थी तो काई बेजती पता बेसकार पीः उफनों लली को भेजती बेदूला की चांदे बिटाए के बेजती बोली जाओ अब कई चांदे पे कैसे अब तुम बताए रहे जैसे ही बिदा भाई और लली रोई अम्मा ने पास बनाई जबाब दुए हैं रोई काये को रही क्यों रोई रही बिल्कुल मत रोऊ है घर जाए रही चार मांगे थे हमां छेदाए घर में अगर काउ चीज़ की कोई कभी निकर आया तो तुम हमें ब अब फिर अम्मा की पौबर मिली गई तो फिर भे लली दाती पे अरे काये खाए तो मेरा मतलब है कंस ने भी बही बात कई लेकिन हर मां को अपनी बेटी को अच्छी सीख देनी चाहिए बेटी जा रही हो आज के बाद ये घर आपका नहीं है जहां तुम जा रही हो वो घर तुम्हारा है कैसे रहोंगी ये तुम जानो क्योंकि जिन्दगी अब उसी घर में कटेगी तो फिर वे लली जादा उची नहीं चलेंगी तो मेरा मतलब यही है भक्त जनौब बताया ये जाता है कंस जब चला तो आकास बानी ही देवताओं ने आकास बानी की है आवाज लगाई है कंसरा कंस बोला कौन है कौन है आवाज आई है कंस अरे लाल चुनरिया उड़ा बेहन को तु रध में बैठाए और सुने लें बापी कंस राज क्यों इतना हरसाए और इसी के लाल होगा पही तेरा काल हो अरे लाल चुनरिया उड़ा बेहने को रध में बैठाए और सुन ले पापी कंस राज क्यों इतना हरसाए इसी के इसी के इसी के लाल होगा पही तेरा काल होगा इस पहन देव की वे ऊपर कितना आनंग मनाता है और इसी के काले परगे में तेरा धातक बिखलाता है मेरी माने कही तू कंस राज अब चान सही तू कंस राज इस पहन देव की का लड़का जन्जाल होगा कही तेरा काल हो और उसी समय कंस ने ये बात जब कही जबाब दिया है बहन का लड़का मेरा काल होगा केस पकड़ करके देव की को रत से नीचे खीच लिया देव की बोली बहिया क्या कर रहे हो जबाब दिया है तुम ने अभी आकास बाणी नहीं सुनी बिना स्वार्थ के कोई पाप नहीं होता है और जब प्राणों पे नौबत आती है तो सगे बेटे का बाप नहीं होता है अगर तुम जिन्दा रहें तो हम जिन्दा नहीं रहेंगे अब भाई मैं मरना नहीं चाहता मुझे मौत से बड़ा डर लगता है अगर मैं मर गया ना तो मेरे पीछे मेरी प्रजा के न जाने कितने मरे जाएंगे इसलिए देवकी बोली वही अगर मेरे मने से तेरी जान बच रही है तो तुम मुझे मार दे और जैसे ही मारने के लिए हुए तो बस देव ने रोक लिया कंस क्या कर रहे हो पागल हो सूर बीर कभी अबला पे हाथ नहीं उठाते हैं और हम यमना की सौगंद खा रहे हैं जब तक आठ बच्चे पैदा नहीं हो जाएंगे हम सौरी पुर में नहीं जाएंगे जब आप दिया बेहनों ये बस देव तुमारे यादत अच्छी है और तभी तो मैंने अपनी साथों बेहनों की साथ ही तुमारे साथ मुगी है कोई बात नहीं देव की और बस देव की हाथों में हतगड़ियां पैरों में बेड़ियां डाल करके मतुरा में बंद कर दिया खुद राज करने लगा अब तो कंसात्याचार की हद पार कर दी तो प्रतवी गाए का स्वरूप बना करके ब्रह्मा जी के पास पहुँची देवताओं के साथ में तो ब्रह्मा जी और सभी देवता कहने लगे प्रतवी हम और आप क्या कर सकते हैं अरे भगवान से ध्यान लगा हो क्योंकि हर ही हर सकते हैं पीडा अपने साथ धन यबबे ही हैं निरगुड के गुड़ निरबल के बलड निरधन के धन यबबे ही हैं कहां मिलेंगे भगवान बुले कोई जगा खाली नहीं है जहां भी भगवान को दियाओ और जहां भी बजो उसी जगह आजाते हैं क्योंकि तुल सीदाशी लिखते हैं कि हरी प्यापक और सरबत्र समाना प्रेम से प्रकत होएं मैं जावाना कि लड़ मैं जावानी समताश काई प्रकत कि अजाते हैं कि तुमरो कि तुम प्रकत की आप अजाँ आरे locks होएं मैं तुमरो कि तुमार की तुम नच्याशी डिए exponential look प्रेम से प्रकेतों ओय मैंदाण अरे ब्यापकसर बत्रसाब